हर वेक्ति को अपनी सेहत की चिंता जरूर करना चाहिए जी हाँ ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हम अगर सेहत मन रहेंगे तब ही हमारी जिंदगी खुशाल रहेगी आज MP News की टीम इसी विशय को लेकर MP News के खास कारेकरम सेहत आपकी में हाजिर है और हमारे साथ जूड़ रहे हैं डाक्टर मनीज बिंदल जो मोसमी बिमारी से लेकर जटिल बिमारी स्वाइन फ्लू तक के बारे में हमें जानकरी देंगे और यह बताने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से इन जटिल बिमारीों से दूरी बनाए जा सकती है मनीज जी MP News में आपका स्वागत है और मैं आपसे पहला सवाल करना चाहूंगा मोसमी बिमारी को लेकर इन दिनों चिकन गुनिया, स्वाइन फ्लू या बात करें हम डेंगू यह बिमारियां इसी है जो लगातार देखने को मिल रही है और लगबग लगबग हर घर में एक म बिमारियां अपने पेर पसार रही है और किस तरीके से इन बिमारियों से बचाव किया जा सकता है यह बात आपने विल्कुल सही बोली कि अभी पिछले तीन-चार महने से यह बिमारिया बहुत तेजी से बढ़ी है खासकर वाइरल फीवर जो चल रहा है यह एक चिकन गुन वो उसके जो सिंटम्स है उसकी जो सारे प्रॉलम्स आरी है वो चिकन गुनिया जैसी ही है जैसे कि जोडों में दर्द जैसे बुखार जैसे रैशेज पूरी बोडी में लाल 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 दाने हो जाते हैं और खुजाल चलती है मूह में छाले हो जाते हैं कई बार जोडों मे जो वाइरल डिसीस चल रही है, वो बहुत देखने में आ रही है, इसके अलावा एक डेंग्यू फिवर और स्वाइन फ्लू, ये दो चीज भी बहुत ज़्यादा इस बार देखें गई है, डेंग्यू फिवर और वाइरल फिवर, ये दोनों मच्छों से फेलते हैं, स्वाइ लेकिन चुकि ये बरसाद के सीजन में यूमिट क्लाइमेट है, आदरता बहुत जादा रहती है, उस समय ये इस टाइप के ये वाइरस बहुत तेजी से बढ़ते हैं, जिबे बात करूंगा जो चिकन गुनिया का एक नया वाइरस है, जिसे डॉक्टरी भासा में कुछ लो जो हाला कि आपने अभी बताया कि जाँच जब की जाती है तो चिकन गुनिया का वाइरस जो है वो पॉजिटिव नहीं पाया जाता है, लेकिन लक्षन पूरे उस बीमारी में वही नजर आ रहे हैं, तो जो इन दिनों बीमारी घर कर रही है और जातर लोगों को अपनी जक बताजय में आपकान अपने हमारे घरों के आसपास कहीं पर भी ठारा हुआ पानी नहीं है क्योंकि ठारे हूए पानी में एडिज मछर जो रहते हैं वो उसमें बन अपनाता, और वो मछर जो है doctoral हिगे अगर किसी को घेंग्यों हो रहा है या किसी को चिकन गुनिया हो रहा ह और उस patient को अगर कोई मच्छर काटता है, तो वो मच्छर उस virus का carrier हो जाता है, वो वाहक हो जाता है उस virus का, अगर वो ही मच्छर अगर किसी दूसरे को काटेगा, तो उसको भी वोई spine अपने डेंग्यू या चिकन उनिया फिलाएगा, तो इस तरह से अगर हम मच्छरों की रो स्लीव के कपड़े पहने, और जहां तक हो सके हमारी skin को expose करने से बचे, मैं दूसरा सवाल करना चाहूंगा आपसे, जिसमें स्वाइन फ्लू को लेकर आपसे health awareness चाहूंगा, बात की जाए, पिछले कुछ वर्षों की तो स्वाइन फ्लू को इससे पहले कोई जानता नहीं और अचानक स्वाइन फ्लू का वाइरस देश में अलग-अलग छेत्रों में देखने को मिला, वहीं बात की जाए मद्देश के इंदोर में तो यहां भी लगातार उसके मरीज देखने को मिल रहे हैं, और बात इस वर्ष की की जाए तो मोतों का अकड़ा लगातार स्वाइ स्वाइन फ्लू के जो वाइरस हैं वो बढ़ते जा रहे हैं और किस तरह से जो इससे पीडित मरीज हैं वो अपने आपको बचाओ की मुद्रा में ला सकते हैं स्वाइन फ्लू जो फीलता है यह हमेशा आद्रता वाले वातावन बैदë बादावन रहता है तो वो फ्लूंजा 1 अबादावन रहता है तो वह इंफ्लूंजा के सारे वाइरस इसलिए आदरता रही है और होट हुआ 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 है उसमें यह वायरस बहुत तई से प्रोपगेट जा उसमें प्रशासन वाली बात है प्रशासन ने तो पूरी कोशिश करी है वहीं ऐसी बात नहीं है लेकिन यह जो वायरस किये तो टेमपरेचर के करेंड़ा है अब हमें पबलीक अवेरनेस से हम इसको ब्लॉक कर सका है वाइरस को जो भी जिसको भी अगर स्वाइन फू है या किसी को इंफ्लुएंजा है तो वो अपने आपको एकड़म सेपरेट करें दूसरों सबसे सेपरेट कर कर और वो अपने ठीक होने के इंतियार तक वो सेपरेट रहे और वो छीहे या खासे या कोई भी उसका secretion निकलता है तो वो उसको रुमाल में छीहे खासे और इसको भार की तरब प्रपगेट निकलता है क्या होता है हम लोग हमारे आदोतों में ऐसा है छीहे खासते हैं उसके मोह में कुछ रखते हैं तो उसके बाद में कोई दूसरा आकर लगाता है वहाँ पर, तो वो वाइरस उसको प्रोपोगेट हो जाता है, तो इस तरह से हमको segregation चाहिए, तो यह public awareness से होगा, इसमें सरकार कुछ नहीं कर सकते हैं, यह public awareness अगर public अगर इस चीज को सीख लेंगे, कि हमें किस-किस तरीके से इस से बचना है, तो यह ज़्यादा अच्छा रहेगा, हमको public को educate करना बहुत जरूरी है, तो यह इस तरीके से हमको रोग सकते हैं, बिल्कुल आपने बताया है कि public को aware होना सबसे पहले जरूरी है, लेकिन मैं बात पुछना चाहूंगा आपसे कि जिस तरीके से यह बीमार आता है next year, तो वापिस से इसके case देखने को मिलते हैं, तो आखिर क्या है जो इतने समय तक लगातार इसके जो वाइरस है, वो जीवित रहते हैं, बीच का जो समय रहता है, उस समय क्यों नहीं कोई ऐसा मरीज सामने देखने को मिलता है, जो इस बीमारी का शिकार हुआ, वह बहुत समय तक जीवित बहुता है, आदरताक में फेलता है, अब वाइरस खतम क्यों नहीं होता है, एक्चली वाइरस अगर कंटिनियसली उसको केरियर मिलता रहा, तो वाइरस खतम नहीं हुआ, अब ये हमारा एक्चली इंडिया का जो क्लाइमेट है, हम टेमपरेट रिज पर पॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉप इसको रोक सकते हैं लेकिन इसके बारे में लोगबात जानते हैं जुटöffels को रोल नहीं कि पया से जुकलें हमाघामाने हैं मुश्म हमी नाषं को साला दीए वो हो सकता है उसको अमल में लाकर जो हमारे दर्शाके हैं वो इन बीमारियों से बस सकते हैं लेकिन अब मैं एक बड़ा विशाय लेकर आ रहा हूँ आपके पास जिसमें इंदोर शहर का जो जिक्र पूरे देश में हुआ है उसकी बात होगी वहीं जो बीमारियों में भी अगर हमारा शहर नंबर वन बन रहा है उसकी बात होगी मैं आपसे सवाल पूजना चाहता हूँ कि पिछले दिनों इंदोर स्वच्छता को लेकर नंबर वन आया है पूरे देश में लेकिन अगर बात बीमारियों की की जाए तो बीमारियों में भी इन दिनों नंबर वन बना हुआ है तो ऐसा आखिर क्या कारण है कि जहां स्वच्छता है वहाँ पर गंदगी भी अपना पेर पसार रही है और बिमारियां अपना पेर पसा रही गंदिगी के माद्ध-अगर गंदकी नहीं है तो भीर बिमारियों को अपना पेर नहीं पसाना चाहिए आखिर क्या कारण है कि बिमारियां एक तरफ बढ़ती जा रही है और एक तरफ हमारा शहर स्वच्च होता जा आपने एक बहुत बढ़िया प्रश्न पूचा है यह कई बार मेरे से कुछ मेरे पेशिंस में भी पूचा है कि क्या कारण इंदोर नंबर बन हुआ स्वच्छता में और उसके बाद में बीमारियां इतनी देजी से क्यों फेल रही है बैक्टुली क्या है हमारे आपर जो बीमारियां फेल रही है वहें स्वाइन फ्लू डेंग़्। वारल फेवर यह जू चीजे हैं यह पुब्लिक के अपस में कांटेक्ट होने से या मच्छर से फेल दो चीज़ वारल फेवर जो फेल रहा है यह घंग्छू से हमारे यहाँ पर कच्रा प्रभंदन बहुत अच्छा हुआ है उससे गेस्ट्रेंट्राइटिस टाइफाइड पीलिया यह वाले पेशेंट बहुत कम हो गाएं क्योंकि यह पेशेंट्स बहुत जादा होते थे मैं पिछले 25 साल से मैं प्रैक्टिस कर रहा हूं मैंने देखा है कि इसका incidence एकदम ड्रॉप हो गया है हमारे स्वच्छता के कारण से इसलिए अब इंडिया में इंदौर अगर स्वच्छता में नंबर वन हुआ है तो इस टाइप की diseases कम हो गई है गेस्ट्रेंट्राइटिस जो पतले दस लगना जो पेट में इंफेक्शन होना जॉंडिस पीलिया होना टाइफाइड यह सब बहुत कम हो गए यह जो दूसरी बिमारिया जो फेली है अब मच्छनों का एक्चुली हमारे पास कच्रा तो साफ हो रहा है लेकिन हमारे आसपास कूलर में पानी भरा हुआ है उसका हमने ध्यान नहीं रख रहे हैं हमारे आसपास कहीं गड़ा है वहाँ पानी भरा हुआ है उसका हम ध्यान नहीं रख रहे हैं तो नगर निगम ने कच्रा साफ करने क तो यह मच्छनों को अगर हम कंट्रोल में कर पाएं तो हम वाइरल फीवर और डेंग्यू जैसी विमारियों से प्रचपाएं इंदोर शहर की जनता है उन्हें अपनी सेहत का ख्याल रखने के लिए स्वच्छता पर तो जंग उन्होंने जीत ही लिए लेकिन अब उन्हें जो अपना स्वास्त है उसकी जंग जीतना जरूरी और इसके लिए उन्हें ही आगे आना पड़ेगा यह बिल्कुल आपने सही कहा कि थोड़ा नगर निगम को इस ओर भी ध्यान देना चाहिए कि जो फॉगिंग मशीने उनका उपयोग जो हर साल किया जाता है दिवाली के पेल को लगातार अपने जीवन में जो आखरी पड़ाव रेता है जो बुडापे का समय आता है और एक जवानी का दोर रेता है इसके बीच जो समय गुजाडना रेता है उसमें अपनी लाइफस्टाइल को किस तरह से वो रखे कि अपने जीवन में बीमारियों को वो अपने से दूर रख पाए यह अपने बहुत अच्छी जीज कि भी कि कि कानी के हम हमारी लाइफस्टाइल फाशी अगर अ करते तो यह जो lifestyle disease है, diabetes है, blood pressure है, heart disease है, cancer है, इन चीजों से तो हम बचेंगे ही, साथ में जो infectious diseases है, अगर हम lifestyle अच्छी रखते हैं, तो हमारी immunity strong रहती है, हमारी रोग प्रती, रोग चंपता जो हती है, वो strong रहती है, immunity, वो strong रहेंगी, तो infections हमको कम होंगे, और कम होंगे, तो इस टाइब की यह चीज़ें, जो हमको infectious diseases है, उनसे भी हम बचा सकते हैं, तो lifestyle अपने आप में एक बहुत शांदार चीज है, कि हमें एक तो मैं आपको कुछ पूरी दिंचरिया बताता हूँ, कि जो एक ideal दिंचरिया होनी चाहिए, जिससे कि हम अगर उसको अपनाते हैं, तो हम बहुत सारी विमारियों से बस सकते हैं, सबसे पहले तो एक ब्रह्म मुरत में उठने का हमको जो भारती संस्कृति कहती है, कि ब्रह्म मुरत में उठना चाहिए, ब्रह्म मुरत में सुबह चार बजे, सुबह पांच बजे अगर उठकर हम नित्य कर्म करके योग क्रिया करें, योगासन करें, योगासन करें, घुमें बहार तेज चाल से, एक्सरसाइस करें, सुबह का दो घंटा, देड़ घंटा हमको कम से ना उपने शरीर को कि हम थोड़ा सा पेज खालेंगे अगर हमारे पुराने वेद और उनको आयरुवेद जो अपने आपर सुष्रूत और चरफ सहिता में सब चीचे बोली गई है कि हम अंकुरी तनाज खाएं फ्रेश वेजिटेबल्स लें फ्रेश फ्रूट्स लें फलाहार करें सुभा के जो अभी फास्ट फूट का जो चलन चल रहा है फास्ट फूट टीवी और मोबाइल और यह जो चीज़े चल रहेंगे इससे हमारे जो जीवन लाइवस्टाइल है वो हमारी पूरी चेंज हो और इसके कारण से जो डिसीज़ेश जो जैसे कैंसर के इंसलेंस बहुत जादा आं चलि हम गरेशलों हम डियॉतरी इंवांडम्मेंट हमारी लाइफ पूरी sedentary life हो गई है, sedentary life means हम बिना exercise के computer पर बैठेंगे, table पर सी पर बैठते हैं, कोई work नहीं, कोई कुछ नहीं, इसके कारण से diabetes, blood pressure, heart disease बढ़ती जादे हैं, तो ये lifestyle diseases बहुत जादा बढ़ती जादे हैं, इसका हम लोग ध्यान रतते हैं, तो इन चीजों स बिल्कुल सेहत आपकी कारेकरम में MP News के साथ जूड़े थे, डाक्टर मनीश बिंदल, उन्होंने हमारे दर्शकों को सलाह दी है, कि किस तरह से हमारे शरीर को स्वस्तर रखा जा सकता है, और मोसमी बिमारी से लेके lifestyle में कुछ बदलाव कर, हम अपनी सेहत को सुधार सकते है और जीवन को खुशाल तरीके से जी सकते हैं, अगले अफ़ते फिर मुलाकात होगी नए विशय के साथ आप जूड़े रहिए MP News पर और हमारे official Facebook page MP News पर अपनी राय दीजेगी कि यह प्रोग्राम आपको कैसा लगा, वहीं आपसे जूड़े वे बिमारीों के जो सवाल है, वह हम लेकर अगली बार आपके सामने हाजिर होंगे और आपके सवालों के जवाब के साथ किसी नए विशय पर याने किसी नई बिमारी पर आपसे चर्चा करेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।